आज तरफ्टाथ दिवष के घरत देश का 76 मा सवतंततता दिवष है और 75 वर्ष गाड़ है यानि हमने 75 के 75 साल प्ठोरे करनी है और इन 75 वर्षों में घरत देश अजान रही के बाद बहुत सारे चीज़ को इने चीला और एकतर से कहा जाए कि हमारे कहा तो जाता है इसे कि 200 साल ही गुलाम रहे वहारी गुलाम नहीं रहा है अगर रस्तुता आप देखेंगे तो हमारा देश इसाफ फूरू से जो बहरी आक्रमणों से जूझता रहा है इरानी आये, फार्सी आये, गुगल आये, अंग्वेश तो बहुत बाद में आये थे, उसके पहले सब्सक्र लगवग उदीस सो बीस सो साल तक हमारे देश एकतर से घुलामी रहा, किसी और कहीं शब्रचाया में जीता रहा बढ़ता रहा, तो ये वस्तुता है कि देश की अगतर वर्षाओं में देश ने जो अभुदपूर एक परगती की है, उस परगती में जो सबसे बड़ा सार्थक कदम है, वो समाज का है, तो कि आजादी के समय समाज की क्या इस्तिती थी, और आज हमारे समाज की क्या इस्तिती है, ये वस्तुता भी बहुत ऐसे लोग है, और आज भी हमारे साथ जिवित हैं, तो उनके तरफ से एक तरश सुनने मिलती है, देखने मिलती है कि आजादी के पहले की स्तिती, समाजी की स्तिती, परिवारी की स्तिती, आर्थी की स्तिती क्या इस्तिती और आज भी क्या है, वस्तुता इन सारे चीजों को हमने प्राथ क सब कोई परगती की ओर रहे पढ़े लिखे क्योंकि सबसे बड़ी चीज है ना एक उन्मों कोटेशन कुनते थे स्वास्ती सबसे बड़ा धन है अज बोलने के कारण और था कली आपने नियूट सुना होगा हमारे देश में यह कभी 6,000 क्रोर का मालिक था जिसको बिग बुलियन कहा जाता था देश का और वो थे मात्र 62 साल के उनके पास पैसे के नाम से बड़ा जाता है 6,000 क्रोर के और उन्होंने अपने लिए एक मिनट का सास की विवस्ता नहीं कर पाया यानि हमारे लिए पैसा कुछ नहीं है बाकी सारा चीज कुछ नहीं है जहां पर स्वस्थ रहना, स्वस्थ मानसिक्ता और स्वस्थ विचार यह तीनों का मेल की हम संभब है कि हम रेल के परिचालन में संपूर्ण जो सेप्टी का हम बात आती है जीवदुर विठना की बात आती है उसको सुनिश्चित कर सकते हैं तो आप लोग से एक आगरा रह अगर बात रहिएगा कि सबसे पहले अपने स्वस्थ पे द्यान देंगे, स्वस्थ रहेंगे जिसको हम लोग फिजीकल स्वस्थ और मेंटल स्वस्थ की बात करते हैं उसके बाद वेल्ठ पे भी धियान देंगे, क्योंकि आज किस तुम पढ़ेगा तो आपका परिवार ब सरकारी नौकरी के लिए जूज रहे हैं, एक अदब सी नौकरी के लिए जूज रहे हैं, बीटे केम से करके लड़का 10-5 जार की नौकरी के लिए अदब सा जूज रहा है, अकिर ऐसी समस्याएं क्यों आ रही है, हमारे पास दो चीज होती है, एक नौकरी देने वाला, एक तो नौकरी करने वालों की तादाद बढ़ती जा रही है, नौकरी देने वालों की तादाद घटी जा रही है, और देश की परगती नौकरी करने वालों से नहीं बढ़ती है, हमारे देश की परगती, समाज की परगती, घर की परगती, नौकरी देने वालों से बढ़ती है, तो कम से कम education सेम है, फोसिस सेम है, तो हमें कहा जाएक हम education अपने बच्वों को दें, अपने सायद्मों को दें, लेकिन एक quality education हो, और दूसरी चीज़े हैं कि सीखने की कोई उमर नहीं होती है, लोग कहा जाता है कि यह जो पिछे अजार क्रोर का मालिक था, इन्होंने पाच र आपसे काम सुरूब की आता है, और बागी जो पैसा बनायाता ना, वो उनके 50 साल के बाद बनेते, यानि पिछले 10 सालों में इन्होंने प्रगती कीती अमुलबूल, यानि यह सीखते रहे सब दिक हैं, तो हमारे आपके अरहमा उन लोग मिडिल फेमिली वाले क्या करते हैं चाहे हमारे नौकी के चेतर में काम आए, समाज के चेतर में काम आए, या अपनी परगती में काम आए, तो बहुत कुछ नहीं कहेंगे, सिंपल सी मात कहेंगे, कि अपने स्वास्त के परती अलर्ट रहे है, अपने नौकी के परती अलर्ट रहे है, सीखने के परती जागरू पढ़ेगा और प्रियासित हैगा कि हम बढ़ है मेरा घर बढ़े मेरा परिवार बढ़े समाज बढ़े और इन सब से मिलके देश ऑटमेटिक बढ़ जाए